हर व्यक्ति किसी ना किसी रूप से अपने आप को भरने में लगा है। हम सब आज जो साथ में हैं और जितने भी लोगों को हम जानते हैं, हर व्यक्ति कुछ ना कुछ दौड़ कर रहा है, प्रयास कर रहा है स्वयं को भरने के लिए। वो उसकी दौड़ स्वयं को भरने की अलग-अलग तरह से प्रकट होती है। किसी को ऐसा लगता है कि खूब सारा धन कमा के, पैसा कमा के मैं complete फील करूँगा। किसी को ऐसा लगता है कि जब न्यूज़पेपर में मेरा नाम छप जाएगा तो मैं complete फील करूँगा। किसी को ऐसा लगता है कि ये जो नया मॉडल आया कार का, इसको खरीद के कुछ completion मैं फील करूँगा। किसी को लगता है कि किसी के किसी साथी के मिल जाने से मैं पूर्ण complete फील करूँगा। किसी को लगता है किसी नए देश विदेश की यात्रा करके जो अनुभव होगा मुझे, उस अनुभव से मैं complete फील करूँगा। हमारी सारी दौड़, हमारी सारी खोज, हमारा सारा प्रयास complete फील करने का, पूर्णता फील करने का। हम एक ऐसा अनुभव चाहते हैं जिस अनुभव से we are able to feel complete. वो पदार्थ का अनुभव हो सकता है, पदार्थ को लेने का अनुभव, वो किसी इवेंट का अनुभव, वो किसी व्यक्ति का अनुभव, वो किसी सिचुएशन का अनुभव। और हमारा सारा प्रयास, सारी मेहनत इस दिशा में रहती है। और हमें हमेशा ऐसा लगता है कि कल कुछ ऐसा होगा, माइंड यू, कि कल कुछ ऐसा हो जाएगा मेरे प्रयास से जिससे मैं पूर्ण फील करूँगा। या <coughs> सॉरी, अगर हम आध्यात्मिक जगत के लोग हैं, if we are spiritual people, तो हमें तब ऐसा लगता है कि कल कुछ ऐसा आशीर्वाद मिलेगा परमात्मा का जो मुझे complete फील कराएगा। मेरा गला थोड़ा खराब है तो <clears throat> you'll have to bear with me today. तो चाहे मेरी यात्रा भीतर के जगत की हो, चाहे मेरी यात्रा बाहर के जगत से हो, दोनों परिस्थितियों में पहला मुझे ऐसा लगता है कि कुछ करने से I will start to feel complete, I will start to feel whole. दूसरा, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ करने से या कुछ होने से in future, somewhere in tomorrow, I will start to feel complete. Right और रॉन्ग?
नाउ आज हम जितने मित्र इसको सुन रहे हैं, इतने वर्षों के प्रयास में, इतने वर्षों की भाग दौड़ में, इतने वर्षों की स्ट्रगल में, क्या अभी तक हम complete फील कर पाए? Probably not. प्रोबेबली हम कुछ क्षणों में, कुछ मोमेंट्स में complete फील कर पाते हैं। वो मोमेंट चला जाता है, फिर हमारी इनकम्प्लीशन वापस की वापस। तो कहने का अर्थ ये हुआ कि हमारे जन्मों के प्रयासों के बाद भी हम complete नहीं फील कर पा रहे। बाहर के जगत की चीज़ों को भरने से भी और किताबों के ज्ञान को भरने से भी, स्क्रिप्चर्स को पढ़ने से भी, we not able to feel complete somehow. So there must be an issue. इसमें शायद कुछ fundamental flaw हो सकता है। Let's try and explore that today. चांद, फिर से चांद पे आते हैं। ये जो चांद है जो आज पूर्णिमा की रात को complete हुआ, <clears throat> ये चांद क्या सिर्फ आज 28 दिन के बाद सिर्फ इस एक रात को, सिर्फ इस एक दिन के लिए complete होता है, पूर्ण होता है? और is it an illusion my friends? क्योंकि चांद तो सदियों से सतत complete है, पूर्ण है। कोई ऐसा वक्त नहीं है जब चांद complete पूर्ण नहीं है अपनी अवस्था में। हमारी परसेप्शन में चांद complete नहीं दिखता हमें पूर्णिमा के अलावा किसी और रात को, हमारी परसेप्शन में। बट स्वयं से चांद सतत हमेशा सदा से complete है, पूर्ण है, राइट। इसमें कोई एक गहरा राज हो सकता है मानव जाति के लिए। शायद वो राज ये है कि चांद की तरह ही आप और मैं, हम सब, एवरी ह्यूमन बीइंग, हर व्यक्ति इस पृथ्वी पे सतत हमेशा सदियों से इस सृष्टि के उत्पन्न से लेकर इस सृष्टि के अंत तक complete ही है अपने स्वरूप में। बट हाँ, अपने इल्यूजन में, अपने परसेप्शन में उसे लगता है, उसे इल्यूजन होता है, उसे आभास होता है कि वो complete नहीं है, और उसे लगता है कि एक बहुत अच्छा करियर बना के वो complete हो जाएगा, एक बहुत परिवार को समृद्ध करके वो complete हो जाएगा, बहुत सारा एसेट बेस बना के वो complete हो जाएगा, बहुत सारा नाम कमा के वो complete हो जाएगा, बहुत सारी वाह वाही हासिल करके वो complete हो जाएगा। बट अगर मैं अपने आप से ही complete हूँ तो क्या कोई भी बाहर की चीज़ मुझे कभी भर सकती है? थिंक अबाउट इट। हाँ, टुडेज सत्संग, आज का हमारा सत्संग, हम सबका मिलना, इस विषय पे बात करना थोड़ा गहरा है, क्योंकि जितनी असल बात होगी उतनी सूक्ष्म बात होगी, उतनी गहरी बात होगी। क्योंकि हमारा खालीपन, हमारा अभाव, हमारा इनकम्प्लीटनेस रियल है ही नहीं, क्योंकि इन रियलिटी चांद की तरह हम सतत complete हैं, बट ये हमारी अपूर्णता सिर्फ एक परसेप्शन है, एक ख्याल जैसा है, एक सपने जैसा है कि मैं अपूर्ण हूं, मैं अधूरा हूं। ये समझ लो ऐसा कि ये, ये हम सबका एक कलेक्टिव सपना हमने देखा हुआ है, और हम सब एक दूसरे को ये सपने की याद दिलाते रहते हैं कि हम सब अधूरे हैं। और फिर उस अधूरेपन को भरने के लिए हम एक हज़ारों चीज़ें करते हैं, <clears throat> हर तरह का प्रयास करते हैं। क्योंकि हमारा अधूरापन ही सपने में है, तो हमारा प्रयास उस सपने के अधूरेपन को भर कैसे पाएगा? Do you follow?